आज मैं आप सभी के लिए लेके आई हूँ तीखी चटपटी और बहुत ही मज़ेदार hari chutney की रेसिपी, जो कि बहुत ही आसानी से मिनटों में बन के तैयार हो जाती है, बट खाने में बहुत ही अमेजिंग लगती है। तो आप इस चटनी को एक बार ज़रूर ट्राई करें।
हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ जूही और स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने चैनल Aayansh Kitchen में। तो चलिए आज की बहुत ही सिंपल और मज़ेदार सी रेसिपी बनाना शुरू करते हैं।
इस चटनी को बनाने के लिए सबसे पहले हम एक ग्राइंडिंग जार लेंगे और इसमें डालेंगे एक कप धनिया पत्ती। धनिया को अच्छे से वॉश कर लेना है, उसके बाद हमें इसमें डालना है और जो इसका डंठल होता है ना वो भी साथ में डालना है। और आठ से नौ हरी मिर्च डाल देंगे, ये तीखी वाली मिर्च है। और साथ ही में डालेंगे आठ से नौ लहसुन की कलियाँ, आधा इंच के करीब अदरक डाल देंगे। और साथ ही में हम इसमें डालेंगे एक मीडियम साइज़ का टमाटर। यहाँ पे मैंने मीडियम साइज़ का टमाटर लिया, अगर आप बड़े साइज़ का ले रहे हैं तो आधा ही लेना है। एक छोटी चम्मच जीरा डाल देंगे, एक छोटी चम्मच हम यहाँ पे नमक डाल देंगे और एक चौथाई छोटी चम्मच काला नमक डाल देंगे। एक से दो बड़े चम्मच पानी डाल के इसे अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। और ये चटनी आप पराठे, पकौड़े किसी के साथ भी खाएंगे ना, आप सभी को बहुत पसंद आएगा। तो यहाँ पे मैंने इसे ग्राइंड कर लिया और आप देख सकते हैं इसका कलर टेक्सचर कितना परफेक्ट आया है और कितना आसानी से बन के तैयार हो जाता है। बट आप इसे एक बार बना लेंगे ना तो इसे बार बार बनाना चाहेंगे। और इसकी खास बात यह है कि आप इसे फ्रीज़र में स्टोर कर सकते हैं पंद्रह दिन के लिए, जो कि बिल्कुल ख़राब नहीं होता है। तो आप इसे किसी भी एयर टाइट कंटेनर में रख लीजिए फ्रीज़र में और जब भी खाना उसके आधे घंटे पहले निकाल लीजिए। और ये चटनी पंद्रह दिन तक बिल्कुल ख़राब नहीं होती। तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करिए, जिसके साथ भी खाएंगे ना उसका स्वाद सौ गुना बढ़ जाएगा। तो इस चटनी को बनाइए और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ एंजॉय करिए। और रेसिपी ट्राई करने के बाद कैसी लगी कमेंट करके बताना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय।